ये अच्छी बात है कि सफल होने का तरीका समझने के लिए तुम दोनों मेरे पास आए हो। इसका मतलब है कि तुम सकारात्मक तरीके से सोच रहे हो।
जी सर, हम पीछे नहीं रहना चाहते और समझना चाहते हैं कि श्रीकर की तरह सफल होने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए।
अच्छा है कि तुम्हारे अंदर सफल होने की तीव्र आकांक्षा है। क्या तुम जानते हो कि तुम क्या करना चाहते हो?
सर, हम ये पक्के तौर पर जानते हैं कि अगले दो सालों में हमें सर्वे मैनेजर बनना है।
ठीक है, तुम्हारा लक्ष्य स्पष्ट है। अब तुम्हें सिर्फ़ अपने लक्ष्य पर फोकस करने की ज़रूरत है। मेरे साथ आओ। मैं चाहता हूँ कि तुम श्रीकर को काम करते हुए गौर से देखो, ध्यान से देखो, क्योंकि मैं तुमसे प्रश्न पूछूँगा। ठीक है?
ज़रूर सर।
आओ चले।
शुक्रिया सर। हमें इस कलवर्ट के कंस्ट्रक्शन का सीमांकन करना है। तुम जाओ और उसे सीमांकित करो। ध्यान रखना कि कोई गलती ना हो।
तुमने देखा, वो हर एक चीज़ का कितनी बारीकी से ख्याल रख रहा है और उसे अच्छी तरह से समझा रहा है। तो तुमने क्या देखा?
सर, श्रीकर सब कुछ जानता है।
हाँ, उसे अपने काम के बारे में पूरी जानकारी है। सफलता की ओर और एक कदम। आओ। श्रीकर, क्या तुम जरीबी एक सौ के विज़िट के लिए तैयार हो?
जी सर, मैं पूरी तरह से तैयार हूँ। हर काम अच्छी तरह से हो जाए, ये सुनिश्चित करने के लिए मेरी टीम भी मुझे सहकार्य कर रही है।
तो तुमने क्या समझा?
उसने हर चीज़ की योजना बनाई है।
वो टीम का सदस्य है। मुझे आशा है कि तुम काम समय पर खत्म करोगे।
बिल्कुल सर, मैं और मेरी टीम सुबह पाँच बजे घर से निकलेंगे। हम यहाँ सुबह छः बजे मिलेंगे और ठीक साढ़े छः बजे जरीबी एक सौ के लिए निकल पड़ेंगे। हम वहाँ आठ बजे तक पहुँच जाएँगे और शाम के चार बजे तक काम खत्म कर देंगे, ताकि हम शाम के छः बजे तक आराम से घर पहुँचे।
वाह, समय का सही प्रबंधन। इन सब के अलावा तुम्हें कड़ी मेहनत करनी होगी और होशियार बनना होगा। तुम जो भी करो उसमें दृढ़ प्रतिज्ञ रहो और यदि तुम अनुशासित हो तो सफलता तुमसे कभी दूर नहीं जाएगी। एक मिनट रुको, ओके? तुम्हें क्या लगता है ये क्या है?
आपके पदचिन्ह है सर।
अच्छा, तुम ये पद चिन्ह बनाओ। नहीं नहीं, चलना नहीं, इन्हें वही से बनाओ।
लेकिन सर, हम कैसे कर सकते हैं? पदचिन्ह बनाने के लिए हमें चलना पड़ेगा।
एकदम सही दोस्तों, जैसे बैठे बैठे पदचिन्ह नहीं बन सकते, वैसे ही तुम ख्वाब देखते हुए सफलता हासिल नहीं कर सकते। तुम्हें इसके लिए काम करना पड़ेगा। सफलता मंजिल नहीं है, एक यात्रा है।